Hello everyone, welcome to Vindhya Ayurveda classes. आज हम शल्य तंत्र विषय का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो है भग्न। ठीक है, इसका पूरा वर्णन सुश्रुत निदान स्थान पंद्रह में दिया गया है, है ना। आज हम यहाँ पे भग्न के भेद देखने वाले हैं, which is very important from exam point of view. ठीक है, इसके जो लक्षण है उससे एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो विद ट्रिक्स हम इसे याद करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आता है भग्न के भेद। तो एक तो होता है कांड भग्न, एक होता है संधि मुक्त। ठीक है, जो कांड भग्न होता है इसे बोलते हैं फ्रैक्चर, इसे हम इस तरह से डिनोट करते हैं ना। और एक होता है संधि मुक्त, that is dislocation of joint. ठीक है, संधि मुक्त को हम संधि विश्लेष भी बोलते हैं या फिर संधि भंग भी बोलते हैं। ओके, अब देखिए जो ये कांड भग्न है वो है बारह प्रकार का और जो संधि मुक्त है वो है छह प्रकार का। ठीक है, अब संधि मुक्त के भेद और उसके लक्षण हम अच्छे से देखते हैं। अब देखिए, सबसे पहले आता है उत्पिष्ट। ठीक है, उत्पिष्ट को हम फ्रैक्चर Dislocation से कोरिलेट कर सकते हैं। अब इसके लिए क्या बोल रहे हैं वो, संधाव उभयता शोफो वेदना प्रादुर्भावो विशेषश्च नाना प्रकार वेदना रात्रौ प्रादुर्भवन्ति। ठीक है, मतलब संधि के उभय में, उभयतः है ना, संधि के दोनों पार्श्व में शोफ होगा, ठीक है, वेदना प्रादुर्भाव होगा और विशेषश्च नाना प्रकार अलग अलग टाइप की वेदना होगी। कब? रात्रि में, है ना, इसमें रात्रि में अलग अलग तरह की वेदना होती है। अब देखिए आप इसको कैसे याद करेंगे, तो उत्पिष्ट को आप उभय से याद करेंगे। ठीक है, ये उभय वर्ड यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। और उभय को यदि हम सुबह पढ़ ले, सुबह, उभय, सुबह, है ना, इस तरह से कर ले, तो सुबह का ऑपोजिट रात्रि, इसलिए यहाँ पे रात्रि वर्ड भी आया कि वेदना रात्रौ प्रादुर्भवंती ना, ज्यादातर अलग अलग टाइप की वेदना रात्रि में होगी। ठीक है, तो उत्पिष्ट में आपको बस ये उभयता याद रखना है कि संधि के दोनों पार्श्व में शोफ होगी। ठीक है, और उभय मतलब सुबह, सुबह का ऑपोजिट रात, रात्रि में ज्यादा वेदना होगी। ठीक है, इस तरह से याद रहेगा। क्लियर। अब नेक्स्ट आता है विश्लिष्ट। विश्लिष्ट मतलब होता है सबलक्सेशन। ठीक है, इसमें क्या होता है, अल्प शोफ हो, है ना, कम शोफ होगी पर वेदना सततम, लगातार वेदना होगी और संधि विक्रियाम च, मतलब संधि के जो कार्य है होगी ना, विकृति आ जाएगी। ठीक है, तो देखो अब इसे कैसे याद करेंगे। देखो विश्लिष्ट को मॉडर्न के अकॉर्डिंग क्या बोला है, सबलक्सेशन बोला है। ठीक है, तो सब्ट्रैक्ट मतलब क्या होता है, किसी चीज में माइनस होना, है ना, ऐड मतलब प्लस, सब मतलब माइनस होना, इसलिए यहाँ पर शोफ अल्प हो रही है, सब्ट्रैक्शन हो गया यहाँ पे, सबसे याद रखना अल्प शोफ हो। ठीक है, पर वेदना लगातार हो रही है, वेदना सततम और संधि विक्रिया, है ना, दो चीजें हो रही है, मतलब सब्ट्रैक्ट करना है हमको, ये सबसे याद रखना है। क्या चीज सब्ट्रैक्ट करना है, एक तो शोफ, अल्प शोफ कर दो, और विक्रिया मतलब क्रिया भी कम कर दो, है ना, विकृति कर दो क्रिया में। तो अल्प शोफो, सततम वेदना और विक्रियाम च, ये किसका है, विश्लिष्ट का है। ठीक है, अब आता है विवर्तित। विवर्तित होता है लेटरल Dislocation. ठीक है, अब इसमें क्या होता है, संधि पार्श्व अपगमात विषम अंगता वेदना च, अब देखो, यदि आपको ये पता है कि विवर्तित मतलब लेटरल Dislocation है, ठीक है, तो आपको इसका इजीली लक्षण याद हो जाएगा। क्या बोल रहे हैं वो? संधि पार्श्व अवगमाट, जो हमारी संधि थी वो साइड में खसक गई है ना, लेटरल उसका डिस्प्लेसमेंट हो गया है, ठीक है, लेटरल मतलब पार्श्व में खसक गई है संधि। इसके कारण क्या हुआ? विषम अंगता वेदना। अब देखो नॉर्मल था, अब कोई नॉर्मल से साइड में चल जाएगा मतलब अंग में क्या हो जाएगी? अंगता और वेदना च, ठीक है। जबकि विश्लिष्ट में हमने विक्रिया पढ़ा था कि क्रिया में सब्ट्रैक्शन हो रहा था वहां पे, है ना, शोफ कम हो रही थी पर विक्रिया हो रहा था। लेकिन विवर्तित में क्या रखना है? विषम अंगता, क्योंकि संधि कहाँ खसक गई है? पार्श्व में चली गई है, इसीलिए वो अंग में क्या हो जाएगी? विषमता, ठीक है। तो यदि आपको ये मॉडर्न का याद है, इसको लेटरल Dislocation से कोरिलेट किया है तो आपको विवर्तित याद रहेगा, है ना। Now the next comes अवक्षिप्त, ठीक है। अवक्षिप्त में क्या होता है? डाउनवर्ड Dislocation होता है, ठीक है। डाउनवर्ड Dislocation है तो संधि विश्लेषस तीव्र रुजत्वम, इसमें मेन चीज क्या याद रखनी कि इसमें तीव्र रुजा होगी, ठीक है। तो ये पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अब देखिए नेक्स्ट आता है अतिक्षिप्त। अतिक्षिप्त मतलब ओवर राइडिंग Dislocation. इसमें क्या होता है? द्वयो संधि अस्थनोर अतिक्रांतताम वेदना च, ठीक है। मतलब जो संधि बनाने वाली है, जो दोनों अस्थियां है जो संधि बनाने में पार्ट लेती है ना, जॉइंट बनाने में पार्ट लेती है, तो ये दूर दूर हो जाती है आपस में इस तरह से। तो ये आपको कुछ ओवर राइडिंग दिखेगी ना, एक के ऊपर एक इस तरह से, या समझ लो दूर हो गई है, है ना। तो द्वयो संधि अस्थनोर अतिक्रांतताम वेदना च, मतलब कि संधि बनाने में भाग लेने वाली दोनों अस्थियां क्या हो गई है? दूर दूर हो गई, उसमें वेदना होती है, ठीक है। अब आता है लास्ट तिर्यक क्षिप्त। तिर्यक क्षिप्त मतलब ऑब्लिक Dislocation. इसमें क्या होता है? एक अस्थि पार्श्व अवगमन अत्यर्थम वेदना चेती, ठीक है। मतलब एक अस्थि एक पार्श्व में खसक जाती है, उसमें बहुत ज्यादा अत्यधिक वेदना होती है। तो देखो यहाँ पे तिर्यक में यक वर्ड आ रहा है ना, यक, इसको एक पढ़ लो, ठीक है। क भी आ रहा है यहाँ पे, तो तिर्यक इसको कुछ एक पढ़ लेना, आपको याद रहेगा कि एक अस्थि पार्श्व में है ना, ऐसे श्लोक में आया यदि कि एक अस्थि एक पार्श्व में खिसक गई है तो ये किसका है? तिर्यक क्षिप्त का है, ठीक है। ये आपको फिर इजिली याद रहेगा। This is clear. तो हमने संधि मुक्त पढ़ लिए छह। अब हम बात करते हैं कांड भग्न के भेद और लक्षण। अब देखो सबसे पहले आता है कर्कट भग्न, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? Oblique fracture. अब देखिए इसमें क्या होता है? समूढ़ उभयतो अस्थि मध्य भग्नम और ग्रंथिर उन्नतम, ठीक है। मतलब कि दोनों ओर से उठा हुआ, समूढ़ उभयतो है ना, दोनों ओर से कैसा होता है? उठा हुआ होता है, और मध्य भग्नम है ना, बीच से टूटा हुआ, तथा ग्रंथिर उन्नतम, ठीक है, उन्नत ग्रंथि के समान उन्नत दिखाई देने वाला भग्न जो है वो कर्कट भग्न है। अब देखो इस जो कर्कट है ना उसको आप पढ़ लो मरकट। मरकट मतलब होता है बंदर, ठीक है। अब देखो यदि आप बंदर बनाएंगे तो इस तरह से उसका मुंह होता है गोल, फिर इधर से ऐसा पतला सा होता है, फिर इसका ऐसा पेट होता है और पूंछ होती है, ठीक है। तो ये इससे याद रखना उभयतो समूढ़ उभयतो, ठीक है। अब अस्थि मध्य भग्न, ये मध्य में कैसी होती है, ऐसा पतला सा टूटा हुआ समझ लो ना, अस्थि मध्य भग्ना और ग्रंथिर उन्नतम, ठीक है। किससे याद रखा हमने, बंदर से इसको याद रखना है, ठीक है, कर्कट भग्न को। अब, अब नेक्स्ट आता है अश्वकर्ण, ये भी ऑब्लिक फ्रैक्चर होता है, ठीक है। देखो इसके तो श्लोक में ही अश्व आ रहा है, अश्वकर्णवत उद्गतम, ठीक है, मतलब जो घोड़ा होता है ना उसके कान की तरह ऊंचा उठा हुआ जो होता है, ठीक है, वो अश्वकर्ण होता है। तो ये तो नाम से ही आपको समझ आ जाएगा। देन नेक्स्ट आता है चूर्णित, ठीक है, चूर्णित होता है कम्यूनिटेड फ्रैक्चर, ठीक है। इसमें क्या होता है, स्पर्श मानम शब्द, ठीक है, स्पर्श करने पर क्या होगा, शब्द सुनाई देगा। तो देखो कोई चीज़ ऐसी बहुत चूर्ण चूर्ण वाली चीज़ें रखी हुई है किसी पॉलीथीन में, है ना, आप उसको जैसे ही स्पर्श करेंगे तो क्या आती है उसमें से, स्पर्श करने पर आवाज़ आती है ना। जैसे सपोज कोई कुरकुरे वगैरह है, ठीक है, ये ऐसे छोटे छोटे चूर्ण के टाइप से यहाँ पे रखे हुए हैं एक पॉलीथीन में, तो जैसी ही आवाज़ करेंगे तो क्या होती है, स्पर्श करेंगे तो आवाज़ आती है, तो वो चूर्णित है, ठीक है, इससे आपको याद रहेगा। नेक्स्ट आता है पिच्छित, ठीक है, ये होता है कॉम्प्लिकेटेड फ्रैक्चर। इसके लिए क्या बोल रहे हैं, प्रथुताम गतम अन अल्पशोफम। अब देखिए क्या बोल रहे हैं, प्रथुताम गतम मतलब ये प्रथु होता है ना, चौड़ा होता है आकार में ये भग्न, और अन अल्पशोफम मतलब अल्पशोफ नहीं है ना, अन अल्पशोफ है मतलब अधिक शोफ होती है इसके अंदर। तो पिच्छित पीपी से याद रहेगा, प्रथुताम गतम अन अल्पशोफम किसका है, पिच्छित का है, ठीक है। अस्थि छिल्लित, ये होता है लॉन्गिट्यूडनल फ्रैक्चर। क्या होता है, पार्श्व और अस्थि हीनोद्गमत, मतलब कि है ना कि ये लॉन्गिट्यूडनल है ना, ये हमारी अस्थि थी है ना, ये टूटी तो एक तरफ से अस्थि ऊपर उठ गई, एक तरफ से नीचे रह गई, ठीक है। तो जिसमें एक, एक तरफ नीचे तथा दूसरी ओर ऊंची उठ जाए अस्थि, तो वो है अस्थि छिल्लित, ठीक है। देन आता है कांड भग्न, ठीक है। कांड भग्न क्या है, कांड भग्न है ट्रांसवर्स फ्रैक्चर। वेलते प्रकंपमानम मतलब हिलाने पर उसमें कंपन हो, है ना, अस्थि में क्या हो, कंपन हो हिलाने पर। तो देखो यदि किसी व्यक्ति ने कांड कर दिया है ना, कोई गलत चीज कर दी, तो वो क्या करेगा, कांपेगा। तो कंपन किसमें हो रही है, कांड करने पर, तो कंपन यहाँ पर याद रखना है आपको। देन नेक्स्ट आता है मज्जानुगत, ये क्या है, इम्पैक्टेड फ्रैक्चर। इसमें क्या होता है, अस्थि अवयवो अस्थि मध्यम अनुप्रविश्य, ठीक है, मतलब अस्थि अवयव, ठीक है, अस्थि का जो भाग है वो अस्थि मध्य में ही प्रवेश कर जाए, है ना, के मध्य में क्या है, मज्जा होती है, बोन मैरो होती है, तो उसी में घुस जाए, ठीक है, तो that is impacted fracture. Then comes अतिपातित। अतिपातित होता है कंप्लीट फ्रैक्चर। अब देखो यदि आपको नाम पता है कंप्लीट, ठीक है, तो अस्थि निःशेष अति छिन्न, मतलब निःशेष कुछ बचा ही नहीं, पूरी अस्थि टूट गई है, ठीक है। जब अस्थि पूरी टूट जाती है, निःशेष मतलब उसका कुछ शेष भाग बचता ही नहीं है, तो दैट इज कंप्लीट फ्रैक्चर, ठीक है। तो ये निःशेष वर्ड आपको याद रखना है। देन कम्स वक्र, ठीक है, वक्र होता है ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। इसमें क्या होता है होता है आभुग्नम अविमुक्तास्थि अस्थि, ठीक है। देखो आभुग्नम मतलब कि टूटे नहीं है ना, अस्थि जो है टूटती नहीं है, लेकिन क्या हो जाती है, अपने स्थान से अलग हो जाती है ना, वक्र हो जाती है या विमुक्त अपने स्थान से अलग हो जाती है, ठीक है। तो, तो जो अस्थि वक्र हो जाए पर टूटे नहीं, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, वक्र बोलते हैं, ठीक है, ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर है। देखिए नेक्स्ट आता है छिन्न भग्न, ठीक है, ये होता है इनकम्प्लीट फ्रैक्चर, ठीक है। इनकम्प्लीट में क्या है, अन्यतर पार्श्व अवशिष्टम, ठीक है, अवशिष्ट का मतलब है टूटी जो नहीं है, है ना, बची हुई है, मतलब अवशिष्ट है। तो जो एक तरफ से बची हुई है, अवशेष रहती है, टूटती नहीं, और जो दूसरी तरफ से टूट जाए वो है छिन्न। तो यदि आपको इनकम्प्लीट फ्रैक्चर याद है तो आपको इसका लक्षण ईजिली याद रहेगा, छिन्न भग्न। नाउ नेक्स्ट कम्स पाटित। पाटित मतलब होता है डिप्रेस्ड फ्रैक्चर। इसमें क्या होता है, अणु बहु विदारितम वेदनावच्च, मतलब कि छोटी छोटी क्या हो जाए, दरारें आ जाए जिसमें, है ना, और वेदना। तो देख अब देखो पाटित को आप पाठ पढ़ लीजिए, है ना। यदि हम घर में कोई पटिया लाते पाठ तो उसमें आपको ऐसी दरारें दिखती है ना छोटी छोटी सी, तो अणु बहु विदारितम किसके लिए आया है, पाटित के लिए आया है, याद रखना, ठीक है। छोटी छोटी क्या है वहां पे दरारें हो गई है। फिर आता है स्फुटित मतलब फिशर्ड फ्रैक्चर। इसमें क्या है इसका लक्षण, शूक पूर्णामेव आद्यमातम विपुलम, ठीक है, मतलब कि धान्य के शूकों से पूर्ण हुआ सा प्रतीत होता है, ऐसा लगेगा कि धान्य के शूकों से पूर्ण है अस्थि, ठीक है। और आद्यमान किसमें होगा ये, स्फुटित में होगा, ठीक है। तो ये लक्षण अच्छे से याद रखना है कि स्फुटित का है शूक पूर्णामेव और आद्यमान, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हमने ये जो बारह कांड भग्न बताए गए हैं वो अच्छे से देख लिए, उनके लक्षण अच्छे से देख लिए, और फिर यहाँ पर हमने इसके पहले क्या देखा था, संधि मुक्त के भेद और लक्षण अच्छे से देख लिए थे। इस तरह से भग्न कंप्लीट होता है। I hope you like it, do share, like and subscribe. Thank you.